So, बंदा हज़र है और आज इस वीडियों में बात करने वाला हूँ ता वैक्सीन वार के बारे में And yes, this time I'm late, हाँ मुझसे लेट हो गया है But movie कैसी है इसके बारे में बात करूँगा उससे पहले अगर आप चानल पर नए हो तो सबसे पहले चानल को सब्सक्राइब कर लो Bell कापट इन दे बलो और वीडियो को end तक जरूर देखना So, सबसे पहले बताना चाहूँगा कि इस movie को देखने के बाद मैं विवेक अगनी होतरी जी को भाई थैंक्स कहना चाहूँगा ये movie जो है उनके सारे movie से हट करके है लेकिन उनका जो movie का style है जैसे दा task and find की बात कर लो या फिर दा काश्मीर फाइल की बात कर लो और अभी दा vaccine war भाई ये सारी movie जो है इक बताता है इनका pattern है या किसी भी तरह के भक्ती वाले गाने नहीं मिलेंगे सिर्फ और सफ point to point बाते होंगी and that is the good thing कि इस movie के अंदर में वही चाहिए था किसी भी तरह का masala तड़का या फिर किसी भी तरह की मिलवट नहीं चाहिए थी और आपको एक चीज़ जरूर बताना चाहूँगा जब आप movie देखोगे तो भाई end तक रुके जरूर रहना क्यूंकि जितने भी character के बारे में बात की गई है फिल्म के अंदर में जिनों भी जो character को play किया है वो सारे character का real face उनका पूरा information दिखाया जाता है so it's a kind of fact जो है वो सामने रखा गया है और इसके अंदर में आपको कोई भी हिंदू-Muslim वाला angle नहीं मिलेगा this time the nation and the media भाई media को लेकर के मेरे भी भाई बहुत सारे मतलब सवाल रहते दिमाग में कि आप इतने सारे नफरत लाते कहां से हो और कैसे करके बेज देते हो यार और आप पे कोई सवाल क्यों नहीं उठाता है by the way इस सवाल का जवाब जो है मेरे पास तो नहीं है कि वो कैसे कर लेते लेकिन इस movie के अंदर में उनको बहुत अच्छे से address किया गया है कि जब कोई चीज अच्छी होने वाली रहती है उसके बारे में कोई कुछ सवाल नहीं उठाएगा लेकिन जब कोई चीज बुरी होने वाली रहती है तो उसको बार-बार लेकर करके मतलब वाइरल करते रहेंगे बताते रहेंगे देखो यह हो गया है इस तरह से हम fail हुए हैं यह सारी चीज़ बताएंगे और वो सारी information देंगे जिससे लोग का depression level high हो जाए तो भाई यहाँ पे काफी अच्छे तरह से उस चीज़ को देखाया गया है और जिस तरह से उन्होंने act किया है that is nana particle, nana particle जैसे होते हैं बिल्कुल वैसे ही दिखे हैं उनकी acting, उनका dialogue delivery, उनका पागलपन्त, उनका rudeness, everything, everything is commendable आप उसको देख करके बोलोगे यार कि क्यूं आखिर क्यूं ऐसा है यह बंदा लेकिन सही टाइम पे सही appreciation जिस तरह से होना चाहिए वो करते हैं पलवी जोशी ने जो यहाँ पे role play किया है भाई she is the financer कह सकते है इस movie की producer भी है वो उन्होंने पैसा लगाया है सो उनका भी performance बहुत जबरदस्त है यहाँ पे negative role में आपको राइमसेन देखनी वाली है और उनका जो role है boss as a media person है और जिस तरह से उन्होंने सारे चीज़ों की है भाई वो चीज़ देखाना ज़रूरी था वैसे ही रहते हैं सो हाँ overall movie अगर कहा जाए तो जबरदस्त है आई opener movie है आपको पूरी family के साथ में आ करके देखना चीए बहले से आप कितने भी बड़े मुसाला movies के fan हो लेकिन ये movie भी देखना ज़रूर चीए जिसमें आपको ये पता चले कि exactly जो vaccine लेकर के आपने इस coronavirus को मतलब हराया है और आज जो जिन्दा हो वो exactly कैसे बना था और कितनी सारी बलिदान के बाद में जितने scientist है वो उन चीज़ों पर काम किये और सफलता हासिल की में success मिला उनको तो और अलगर कहा जाए it's a total पैसा वसूल film लेकिन हाँ थोड़ा रूखा रहेगा उस तरह की नहीं होती है movie इनकी ज तरह सिन्दों ने बनाया है वो जरूर होना चाहिए तो आप बताओ आपने अगर देखा तो आप बताओ movie कैसी लगी है मुझे जैसा लगा मैंने अपना honest reaction दिया है what's your take please do comment यहां तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद मलताओ नेक्स वीडियो में तब तक क्लिस वास्तर हो मास्तर हो जबर्दास्तर हो